दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं Urmilesh आज बहुत दुखी मन से ये कार्यक्रम पेश कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों मुजफ्फरनगर जो पहले भी काफ़ी चर्चा में रहा है, बल्कि एक हद तक बहुत बदनामी का दौर भी उस ज़िले ने देखा है। चीज़ें पटरी पर आ रही थीं, लेकिन अचानक बृहस्पतिवार की घटना बताई जाती है, जो प्रशासनिक हलकों से जो खबर है कि ये घटना बृहस्पतिवार की है, जब मंसूरपुर पुलिस स्टेशन जो मुजफ्फरनगर का है, उसके खुब्बापुर गांव में एक स्कूल है, नेहा पब्लिक स्कूल, और इसको चलाने वाली तृप्ता त्यागी हैं। वही मालकिन हैं, वही टीचर हैं, वही प्रिंसिपल हैं, सब कुछ वही हैं, प्रबंधक वही हैं। उन्होंने जिस तरह मुस्लिम समुदाय के बच्चों के साथ, खासकर एक बच्चे का जो दृश्य है वो वीडियो में वायरल हुआ है, जिस तरह वो पिटवा रही हैं उसको, जिस तरह से जो दूसरे मेजॉरिटी कम्युनिटी के जो लड़के हैं उनको प्रेरित कर रही हैं कि मारो मारो पीटो, और जब वो मध्यम ढंग से पीटते हैं, ये मार्के की बात है, जब उनका थप्पड़ थोड़ा जोरदार नहीं लगता है तो वो कहती हैं क्या खा के आए हो, तेज़ मारो, और फिर वो ये भी कहती हैं कि कमर पे मारो। अब आप कल्पना कीजिए कि किसी नाजुक बच्चे, किसी छोटे उम्र के बच्चे के कमर में अगर चोट डाली जाए, उस पर वहाँ अगर चोट लगे तो हो सकता है कि उसको ऐसी बीमारी हो जाए बड़े होने पर। कई बार तत्काल बीमारी सामने आ जाती है, तत्काल कुछ नसें, कुछ आ, आ, कुछ हड्डियाँ कमज़ोर पड़ जाती हैं या उनमें कोई डिफेक्ट आ जाता है। और डॉक्टर बताते हैं कि कई बार बचपन की चोट बाद के दिनों में भी प्रभावी हो जाती है और लोगों को अपंग कर सकती है, यहाँ तक कि जानलेवा हो सकती है। तो वो कह रही हैं कि कमर पे मारो, ये बहुत भयानक है। और ये बताता है कि दरअसल कितनी डीप रूटेड, कितनी गहन, कितनी गहरी नफरत उनके दिमाग में है। जबकि अब वो कह रही हैं अपने को बचाने के लिए, और उनको बचाने में काफ़ी बड़े-बड़े लोग जुट गए हैं। और यहाँ तक कि टीवीपुरम, टीवीपुरम का एक सेक्शन खुलेआम उनको बचाने में लगा हुआ है और कह रहा है कि वो तो दरअसल उस बच्चे को पाठ्यक्रम पढ़ने में रुचि थोड़ी कम थी, उसको होमवर्क देने में, कोर्स वर्क करने में वो कमज़ोर था, लिहाजा उसको बच्चों से पिटवा रही थी। और इसके लिए उन्होंने गार्जियंस जो उनके थे उनको कन्विंस कर चुकी थी कि बच्चा आपका तभी पढ़ेगा जब इसकी पिटाई हो और इसके साथ बैठकर जो पढ़ते हैं बच्चे वही इसकी पिटाई करें। इस तरह की बात भी टेलीविज़न चैनलों में उनके हवाले आ रही है और कुछ टेलीविज़न चैनल तो अपनी ओर से भी कह रहे हैं। तो आश्चर्यजनक है कि उनके बचाव में लग गए हैं, जबकि उनकी सारी बातों को अगर उस वीडियो में देखा जाए, मैं उस वीडियो की प्रामाणिकता की पुष्टि नहीं करता, लेकिन उस वीडियो में कहे गए शब्दों से तृप्ता त्यागी इनकार नहीं कर रही हैं, उन्होंने तो अपनी गलती भी मान ली है। मैं उनको कोट करता हूं, उन्होंने कहा कि मैं, हाँ गलती मुझसे हुई है, पर मेरा इरादा ऐसा नहीं था। वो ये भी कह रही हैं कि इसको तो इतना बड़ा मुद्दा बना दिया गया है, ऐसा मुद्दा ये था नहीं। राहुल गांधी भी ट्वीट कर रहे हैं, ऐसा बड़ा मुद्दा ये नहीं था। अब कौन ट्वीट करे, कौन बयान दे, अखिलेश यादव को या राहुल गांधी को आप क्यों मना कर रही हैं? आप अपनी आत्मा में झांकिए, अपने दिमाग में, अपने मिजाज में झांकिए कि आपने क्या किया। दोस्तों, ये घटना इसलिए मुझे वाकई नफरत की ज़मीन से पैदा हुई घटना लग रही है, क्योंकि हम जिन इलाकों में पैदा हुए, जहां पले बढ़े, हमने बचपन में नफरत के ये बीज देखे थे। अब आप कहेंगे आप क्या कह रहे हैं, नफरत तो 2014 से समाज में पैदा हुई है। जी नहीं, मैं सिरे से खारिज करता हूं इस थीसिस को। ये ज़रूर है कि नफरत की अफीम खेती, माइंड की माइंड कीजिए मेरे शब्दों पर, नफरत की अफीम खेती 2014 के बाद जरूर बहुत लहलहा रही है, लेकिन अपने समाज में दशकों से, सदियों से, दशकों ही नहीं सदियों से नफरत के बीज मौजूद रहे हैं और वो हमारी वर्ण व्यवस्था में रहे हैं। जिन लोगों ने झेला नहीं होगा, जिन लोगों की सामाजिक पृष्ठभूमि इस प्रकार की है कि उनको नहीं झेलना पड़ा होगा प्रताड़ना, वो वो इनकार कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, हम जैसे लोगों ने बचपन में स्कूलों में देखा कि अगर किसी अवर्ण समुदाय का, किसी कथित निम्न जाति जो हिंदू हिंदू अपर कास्ट न होकर बल्कि हिंदू निम्न वर्ग का या निम्न समुदाय कहे जाने वाली जाति का कोई लड़का अगर मैथमेटिक्स में, साइंस में या भाषा में यानी हिंदी या इंग्लिश में अगर प्रतिभाशाली निकल जाता था तो टीचर कई बार उसको पीटने लगते थे, क्योंकि टीचर एक ही तरह के समुदायों के होते थे और वो पीटने लगते थे। बल्कि हमारे यहाँ तो टीचर को टीचर नहीं कहा जाता था, सर या मैडम नहीं कहा जाता था, उनको एक अजीब तरह के जातीय बोध से भरे हुए संबोधन से पुकारा जाता था। लेकिन दोस्तों, वो लोग कई बार उनमें कुछ टीचर तो बहुत अच्छे होते थे, लेकिन कुछ एक जिनके अंदर नफरत भरी रहती थी, वो बाकायदे ऐसे लड़कों को जो दलित समाज के हैं, दलित समाज के हमारे स्कूल में, हमारे इलाके में बहुत कम बच्चे पढ़ते थे, लेकिन ओबीसी समुदायों के कुछ एक बच्चे आने लगे थे और उनकी पिटाई होती थी सिर्फ इसलिए कि उनका नंबर अधिक क्यों कैसे आ जाता है, वो तेजू खां क्यों हो जाते हैं। बल्कि नाम रखा जाता था ऐसे प्रतिभाशाली बच्चों का, बहुत तेजू खां बनते हो, और धमाधम धमाधम उनको थप्पड़ पड़ने लगते थे, कई बार डंडे भी बरसने लगते थे। ऐसी घटनाएं हमने अपने जीवन में, अपने बचपन में देखी हैं।
दरअसल उस समय नफरत के बीज वो थे, अंकुरित हो रहे थे और जो सरकार जो समाज में आई, हमारे देश में आई थी, वो उसको इंस्पायर करने वाली नहीं थी, बल्कि उसको एक तरह से उसको उसको रोकने की कोशिश करने वाली सरकार थी उस दौर में। उसको उसको एक तरह से खाद पानी देने की कोशिश नहीं की जा रही थी, लेकिन खाद पानी समाज से मिल रही थी और सरकार खाद पानी जो समाज से मिल रही थी उसको रोकने में उतनी कारगर उस समय नहीं थी, ये बात सही है। लेकिन आज आज तो खाद पानी देने वाले ही वे लोग हैं जो सत्ता का संचालन कर रहे हैं। ये फर्क है और यही कारण है कि आज चेतन सिंह जैसा आदमी पैदा हो जाता है जो आरपीएफ का जवान है, ट्रेन में चल रहा है रखवाली करने, सुरक्षा करने के लिए, और संजोग अद्भुत है, वह भी पश्चिम उत्तर प्रदेश का हाथरस का रहने वाला है। वो चेतन सिंह व्यक्ति जो है जयपुर एक्सप्रेस में जा रहा है, मुंबई के पास जब ट्रेन पहुंचती है रनिंग ट्रेन में, वो अपने एसआई सब इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी जो आरपीएफ के हैं, उनका नाम था मीणा साहब, टीकाराम मीणा, उनकी हत्या कर देता है, उनको गोली मार देता है। और फिर ट्रेन के डिफरेंट कोच में वो घूमता है और घूमने के बाद जहाँ जहाँ मुस्लिम कम्युनिटी के लोग दिखाई देते हैं, खासकर टोपी पहने या दाढ़ी एक खास ढंग से बढ़ाए हुए लोग, उनकी हत्या कर देता है। मुझे नहीं मालूम कि वो कितनी और लोगों की हत्या करता अगर वो पकड़ा न जाता या ट्रेन उतर, ट्रेन के रुकने के बाद वो नीचे न उतरता। और दोस्तों आपको मैं बताऊं, ये नफरत की खेती है, ये नफरत की अफीम खेती है जो लहलहा रही है। कहीं रिपोर्ट होती है, कहीं नई रिपोर्ट होती है, लेकिन सच यह है कि every day in North India, Hindi heartland में ये नफरत की अफीम खेती चारों तरफ है। अब देखिए, मैं तो ये मानता हूं कि ये जो तृप्ता त्यागी हैं, जिनको बचाने में मेन स्ट्रीम मीडिया यानी टीवी पुरम लगा हुआ है, और जो पॉलिटिकल, जो राजनीतिक जो सत्ता उत्तर प्रदेश की है, उसकी ओर से भी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ताकत के साथ बयान अभी तक नहीं दिखे हैं, लेकिन डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ने ज़रूर ये कहा है, और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का बयान मैं समझता हूं कि अप्रिसिएट किए जाने वाला है, अप्रिसिएट करने लायक है। अरविंद बांगरी साहब कोई हैं जिलाधिकारी वहाँ, वो ये कह रहे हैं कि पहले वहाँ के अभिभावक जो लोग थे, जो बच्चों के, खासकर जो मुस्लिम कम्युनिटी के, वो एफआईआर कराने को भी तैयार नहीं थे, लेकिन अब वो तैयार हो गए हैं, ऐसी बात उन्होंने कही है। और दिलचस्प बात, मैंने वो वीडियो भी देखा जो लड़के के पिता ये कह रहे हैं कि नहीं नहीं, हम हम अब अब कुछ करना नहीं चाहते, हम समझौता करने को तैयार हैं। क्यों? क्यों? क्योंकि उनको भरोसा नहीं है प्रशासन पे कि अगर वो एफआईआर कराएंगे तो उनकी केस प्रशासन लड़ेगा या उनको न्याय मिलेगा। उनको ये लगता है कि कहीं हमारे घर न बुलडोज किए जाएं, कहीं हमारा घर न जला दिया जाए। अभी तक अगर किसी दूसरी कम्युनिटी, माइनॉरिटी कम्युनिटी में ये घटना हुई होती, उस तृप्ता त्यागी जी की जगह कोई और होता, माइनॉरिटी कम्युनिटी का व्यक्ति, तो निस्संदेह उसका घर उत्तर प्रदेश में तो कम से कम या मध्य प्रदेश जैसे शहरों में बुलडोज करा दिया गया होता। याद है ना, मध्य प्रदेश में एक स्कूल को बुलडोज करा दिया गया था जो प्रतिभाशाली बच्चों को पढ़ाने वाला स्कूल था, और तमाम तरह के इल्ज़ामात लगाए गए उस पर। तो तृप्ता त्यागी जिनको बचाने में लगा हुआ है मेन स्ट्रीम मीडिया का एक हिस्सा, और शासन की तरफ से भी बहुत ज़्यादा आवाज़ें नहीं दिखी हैं, लेकिन विपक्ष ने जमकर इस पर अपनी बात कही है। राहुल गांधी ने ट्वीट किया है, अखिलेश यादव ने ट्वीट किया है और असंख्य लोगों ने देश में इस घटना पर ट्वीट किया है कि अविलंब कार्रवाई की जाए, क्योंकि स्कूल में इसकी कल्पना नहीं की जा सकती है कि स्कूल में बच्चों को पिटवाया जाएगा मजहब के नाम पर, और ये भी कहा जाएगा कि कमर पर पीटो। और ये भी एक बयान वो देती हैं कि मैंने तो डिक्लेयर कर दिया है, डिक्लेयर करने की बात करती हैं कि ये मुस्लिम बच्चों को उनकी माएँ या उनके लोग, मैंने कुछ इस लहजे में कहती हैं कि ले जाएं, मतलब इस तरह की बात वो कहती हैं। तो दोस्तों, पहली बात तो स्कूल चलाने की ऐसे लोगों को इजाज़त कैसे मिल गई। दूसरी बात कि क्या तत्काल प्रशासन ने इस स्कूल को बंद कराने का और बच्चे जो वहाँ पढ़ रहे हैं उनको सरकारी किसी बेहतर स्कूल में डालने का क्या कोई प्रबंध अब तक किया है। और तीसरी बात कि क्या इन मैडम को गिरफ्तार अब तक किया गया है, नहीं किया गया है। मेरी जानकारी में अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया है। जो धाराएं लगाई गई हैं वो ऐसी धाराएं भी नहीं हैं जो बहुत ज़्यादा संज्ञेय किस्म की हों। और तीसरी बात कि जो हमारा शिक्षा अधिकार कानून है, ये तो उसका भी वायलेशन है। शिक्षा अधिकार कानून के तहत तीन महीने की कैद और दस हज़ार रुपये का फाइन है, ये तो बहुत सामान्य है, लेकिन ये आपराधिक घटना है, ये कॉम्युनल घटना है, ये समाज में एक तरह से जहर घोलने वाली घटना है। इसलिए शिक्षा अधिकार कानून की बात तो अलग है, आईपीसी और सीआरपी के सीआरपीसी के तहत ये घटना आती है, लेकिन अभी तक जो कुछ सामने आया है उसमें शासन प्रशासन की जो भूमिका है बहुत साफ नहीं दिखती। दोस्तों, मैं एक बात ज़रूर कहूँगा बिल्कुल आखिर में इस घटना पर अपनी कमेंट्री के, कि राहुल गांधी जी ने एक नारा दिया है, नफ़रत नफ़रत की के बाज़ार में मोहब्बत की दुकान वो खोलेंगे या चलाएंगे। लेकिन मैं तो कहता हूं कि नफ़रत की अफीम खेती के बीच आज मोहब्बत के पौधे लहलहाने या उगाने की जिद करनी चाहिए। ये ज़्यादा बेहतर रूपक है, क्योंकि ये बाज़ार जो है वो नफ़रत का नहीं होता है। बाज़ार तो बहुत सुंदर जगह है। बाज़ार तो ऐसा है कि जहाँ पर खरीदार और जो बेचने वाला है, यानी खरीद खरीदने वाला और बेचने वाले के बीच में एक बड़े मानवीय रिश्ते होते हैं, और बाज़ार से बहुत सारी संस्कृति, भाषा, साहित्य बहुत कुछ निकलता है। लेकिन दरअसल आज जो स्थितियां हैं वो नफ़रत का बाज़ार से ज़्यादा ये नफ़रत की अफीम खेती है। और इस अफीम खेती में आज के दौर में चाहे जो लोग भी अपनी बात कह रहे हों इसके खिलाफ, उनको मोहब्बत के पौधे लहलहाने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि इसमें सबको मिल के काम करना होगा। बिल्कुल आखिर में एक बात कहूँगा कि माननीय प्रधानमंत्री लौट आए हैं विदेश यात्रा से और उन्होंने आई मीन बंगलुरु जा कर के और बाकायदे जो इसरो का हेडक्वार्टर है वहाँ वैज्ञानिकों से मिले हैं, शाबाशी दी है। अच्छा काम है ये, तो मैं प्रधानमंत्री की तारीफ़ करूँगा कि उन्होंने वो हर बार ऐसा करते हैं। और पिछली बार तो वो पहुँच गए थे आ, जब चंद्रयान टू गया, लेकिन वो खैर विफल रहा, उस उतना सफल नहीं रहा जितना चंद्रयान वन सफल हुआ था 2008 में। तो इस बार प्रधानमंत्री वहाँ पहुँचे और उन्होंने बहुत तारीफ़ की। दोस्तों, उन्होंने नेशनल स्पेस डे मनाने की का आह्वान किया। स्पेस जो चंद्रयान जो थ्री वहाँ पर उतरा है जिस तारीख को, उसको नेशनल स्पेस डे ये मनाने की बात की है। और यही नहीं, उन्होंने जो तेईस अगस्त की बात है और इसके अलावा दोस्तों उन्होंने ये भी कहा है कि तिरंगा पॉइंट उसको कहा जाएगा जो चंद्रयान टू जिसके आसपास पहुंचा था जिस पॉइंट के, उसको तिरंगा पॉइंट कहा जाएगा। और जो चंद्रयान तीन जहां पर लैंड किया है, शिव शक्ति पॉइंट उसको कहा जाए। इसको लेकर बहुत सारी कंट्रोवर्सी है, लेकिन दोस्तों शिव तो कल्याण के प्रतीक हैं। हमारे मैथोलॉजी में शिव कल्याण के प्रतीक हैं। लेकिन क्या हम पश्चिम उत्तर प्रदेश में, चाहे मुजफ्फरनगर हो चाहे हाथरस हो, जो घटनाएं घट रही हैं, कहीं उसमें कल्याण आपको दिखाई देता है? तो दोस्तों हम हम वहाँ पर आ, चाहे वो शिव शक्ति पॉइंट बनाएं या तिरंगा पॉइंट बनाएं मून पर, चंद्रमा पर, लेकिन अगर धरती पर हम नफ़रत की अफीम खेती ही केवल लहलहाने की कोशिश कर रहे हैं, उगाने की कोशिश कर रहे हैं, फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये बहुत ख़तरनाक बात है। इसको रोका जाना चाहिए। चंद्रमा पर हमारा पहुंचना शानदार है, बहुत ही बड़ी उपलब्धि है, लेकिन धरती को खुशहाल बनाना, समृद्ध बनाना, मोहब्बत का एक पूरा का पूरा संसार रचाना, ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर इतनी कटुता समाज में रहेगी कि बच्चे केवल माइनॉरिटी और मेजॉरिटी कम्युनिटी के नाम पर लड़ाए जाएंगे, इस तरह पिटाई उनकी होगी और शासन प्रशासन से लेकर मीडिया के एक हिस्से में इसको डिफेंड करने के लिए बहाने बनाए जाएंगे कि वो अब उसका पाठ वो पढ़ ले ठीक से, उसकी पढ़ाई हो, इसके लिए पिटाई की जा रही थी, इस तरह की दलील कोई दे और उसको बाकायदे टीवी दिखाए, हास्यास्पद है। तो आज दोस्तों इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।